खबर श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के तहसील के पास स्थित कर्बला के पास से है, जहां पर एक बच्ची लावारिस हालत में मिली। ऐसे में स्थानीय लोगों ने उसे रोक लिया। आप सभी का Sabse Tez Khabar shravasti चैनल में स्वागत है। चैनल को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन दबाना न भूलें, जिससे हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहे। उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के तहसील कर्बला के पास एक लावारिस हालत में बच्ची लोगों को दिखाई पड़ी, जो नेशनल हाईवे 730 पार कर रही थी और वाहन की चपेट में आ रही थी। ऐसे में लोगों ने दौड़कर उस बच्ची को बचाया तथा उसे रोककर उसका नाम पता पूछा, परंतु बच्ची कुछ भी बता पाने में असमर्थ थी। ऐसे में लोगों ने इसकी सूचना Sabse Tez Khabar shravasti चैनल को दी। जब Sabse Tez Khabar shravasti चैनल की टीम मौके पर पहुंची तो बच्ची को पहचाना गया। बच्ची इससे पहले भी कई बार अपने घर से भाग चुकी है और अलग-अलग स्थानों पर मिली है, जिसकी खबर पहले भी Sabse Tez Khabar shravasti चैनल पर प्रकाशित हो चुकी है। यह इकौना के भूतपूर्व प्रधान दोस्त मोहम्मद की पोती थी, जिसका मानसिक संतुलन ठीक नहीं है और इसे घर में बांध कर रखा जाता है, लेकिन यह मौका पाते ही घर से फरार हो जाती है। ऐसे में आज यह बच्ची इकौना इलाके के तहसील के पास स्थित कर्बला के पास मिली। जब Sabse Tez Khabar shravasti की टीम मौके पर पहुंची तो बच्ची की पहचान हुई और उसे Sabse Tez Khabar shravasti चैनल ने उसके घर तक पहुंचाया। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके का यह पूरा मामला है, जहां पर बच्ची अपने परिजनों से बिछड़कर तहसील के पास स्थित कर्बला के पास पहुंच गई थी, जहां पर उसे लावारिस हालत में लोगों ने देखा। बच्ची को अपने माध्यम से Sabse Tez Khabar shravasti चैनल ने उसके घर तक पहुंचाया, जिससे घर वालों को राहत मिली।